हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो सीईटी महाराष्ट्र को लेकर है। लास्ट मिनट टिप्स या लास्ट डे आपको क्या करना चाहिए और कल ड्यूरिंग पेपर एग्जामिनेशन हॉल में क्या करना है। स्पेशली बोलूंगा सीईटी महाराष्ट्र का पैटर्न अदर एग्जाम से डिफरेंट है, निगेटिव मार्किंग नहीं होती और नो निगेटिव मार्किंग पेपर को हैंडल करना कंपेयर टू निगेटिव मार्किंग से ज्यादा डिफिकल्ट होता है, because हमें क्या क्या ध्यान रखना है वो सारी बातें करूंगा मैं। पर सबसे पहले मैं आप सबको बोलना चाहूंगा कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो मैंने देखा है या impetus के भी बच्चे सीईटी महाराष्ट्र का पेपर या सीयूईटी का पेपर देने का एक बहुत बड़ा रीजन होता है कि सर निमसेट के पहले एक्चुअल पेपर देने का मौका मिलेगा तो अच्छा रहेगा, जो गलतियां वहां करेंगे वो यहां सुधार सकते हैं। बिल्कुल सही बात भी है। कहीं ना कहीं आपको सीईटी महाराष्ट्र या सीयूईटी का जो पेपर आने वाला है वो हेल्प तो करेगा, बट वो जब हेल्प करेगा जब आप उसी माइंडसेट से जाएंगे कि मैं अपना इसमें बेस्ट दूंगा। तो नंबर वन थिंग कि अभी स्टॉप स्टडी, अब आपका पढ़ाई का टाइम खत्म हो गया, आप ये सेशन सुन रहे हैं और कल आप जब पेपर देने जाएंगे तो सबसे पहले तो ये तीन शिफ्टों में मॉर्निंग शिफ्ट हो सकती है, आफ्टरनून और इवनिंग, कोई भी शिफ्ट आपकी हो सकती है। जो भी शिफ्ट में पेपर हो, एक तो सेंटर पे आपको टाइम पे पहुंचना है, ऑन टाइम, जो लिखा है उससे पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाए, वेल एंड गुड, क्योंकि तीन टाइमिंग है इसलिए मैं टाइमिंग को लेके नहीं बोलूंगा, नहीं तो आप कंफ्यूज जाएंगे। दूसरा, एडमिट कार्ड लेके जाएं, आईडी प्रूफ ओरिजिनल लेके जाएं। आईडी प्रूफ क्या होता है? आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकता है या ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, है ना, कोई भी चीज जो आपका आईडी प्रूफ हो, इवन कॉलेज आईडी कार्ड भी कंसीडर किया जाता है, पर लेके जाएं। पेन पेंसिल प्रॉपरली, एक पानी की बोतल लेके जाएं, टाइम पे जाएं जिससे कि आपको पैनिकनेस ना हो। अब बात करते हैं कि सीयूटी के पेपर में, सीईटी के पेपर में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो सीईटी का जो पेपर होता है, सीईटी महाराष्ट्र का, उसके पैटर्न को थोड़ा समझें तो नंबर वन थिंग कि हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे आपको और आपको टाइमिंग मिलेगा नाइंटी मिनट, यानी टाइमिंग थोड़ा सा आपको कम मिलेगा और क्वेश्चन ज्यादा है। बट आप समझिए मैथ्स और स्टेटिस्टिक्स के आपको थर्टी क्वेश्चंस मिलेंगे, लॉजिकल रीजनिंग के भी थर्टी क्वेश्चन मिलेंगे, इंग्लिश के बीस मिलेंगे और कंप्यूटर के बीस मिलेंगे। हर क्वेश्चन के टू मार्क्स हैं और ओवरऑल टू हंड्रेड मार्क्स का पेपर है और क्लियरली मेंशन है there is no negative marking system for this test. अब नो निगेटिव मार्किंग में अगर आपको स्कोर हाई करना है तो किन बातों को ध्यान रखना है, ये मैं आपसे डिस्कस करूंगा। I am sure कि अगर आप मेरी बात मानेंगे तो आपको फायदा होगा। सबसे पहले जितना आता है वो आपको करना चाहिए अच्छे से। तो मेरा मानना है कि लगभग अस्सी मिनट के आसपास आप अपना पूरा फोकस उन क्वेश्चन के सिलेक्शन पे दीजिए जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, यानी अस्सी मिनट आप पेपर की एक्यूरेसी पे ही ध्यान लगाइए एंड लास्ट के टेन मिनट में आपको जो भी क्वेश्चन बचे उनके ऑप्शन पे गैस करना है, जो भी मन करे ऑप्शन लगा दीजिएगा, ए लगाना, बी लगाना, सी लगाना, डी लगाना, इसमें कुछ ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है।
अब प्रॉब्लम क्या होती है, जो मेरा अनुभव है कि कई बच्चे गैस तो करते हैं पर क्वेश्चन पढ़ के गैस करते हैं। जब गैसिंग कर ही रहे हो तो पढ़ के करना या ना पढ़ के करने में क्या डिफरेंस है। पर अगर आप पढ़ के करते हैं तो क्या होता है मैं बता दूं। जब आप मान लीजिए क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और आपको गैसिंग भी करनी, तो आपका जो रीडिंग टाइम है वो रीडिंग टाइम कहीं इन्वेस्ट हो सकता था राइट क्वेश्चन में, वो चला जाता है। तो अगर आपने मान लो 10 क्वेश्चन को रीड करके गैस करा तो आपका ये 10 क्वेश्चन का जो रीडिंग टाइम है वो लॉस हो गया। तो इसलिए आपको 80 मिनट तक, 80 टू 85 मिनट बल्कि बोलूंगा, पर 80 मिनट मान लीजिए, 80 मिनट तक पूरा जोर इस बात पे लगाना चाहिए कि जो आपको आता है ढूंढो, सिंपल क्वेश्चन ढूंढो, जितने मिलते हैं मिलेंगे। सीईटी महाराष्ट्र का पेपर अभी आप जो देने वाले हो, इसके बाद सीयूटी दोगे, निमसेट दोगे, जामिया दोगे, कोई भी, पर सीईटी महाराष्ट्र का पेपर इजीएस्ट पेपर होता है। निमसेट की तैयारी अच्छे से की है, सीयूटी की, की अच्छे से निकाल लोगे। थोड़ा सा मेंसुरेशन पार्ट इसमें अलग होता है, और मेंसुरेशन मतलब नाइन टेंथ की। अभी चाहो तो मेरा सेशन सुनते ही आप एक बार मेंसुरेशन नाइन टेंथ की बुक से फॉर्मूले भर देख लेना, एंड नथिंग एल्स, और कोई जरूरत नहीं है। पर नहीं भी देखोगे तो चलेगा बिल्कुल, क्योंकि देखो 90 मिनट है, 100 क्वेश्चन करने की कोशिश करोगे नहीं होगा। जब कोई बच्चा बोलता है 90 मिनट में 100 क्वेश्चन कैसे होंगे, मैं समझ जाता हूं कहीं ना कहीं मिसगाइडेड है। 90 मिनट में 100 क्वेश्चन कर ही नहीं, करना ही नहीं है। 90 मिनट है, 100 क्वेश्चन में से जो मैक्सिमम कर सकते हो वो करिए। ये पहला और बेसिक रूल है। यानी आप 50, 60, 70 जो क्वेश्चन की रीच बना पाओ उतने करिए, क्योंकि रीड करना है, सॉल्व करना है, टाइम लगेगा। तो आप सबसे पहले सिंपल क्वेश्चन देखिए। मैथ्स और एलआर बहुत ही इजी आता है, कंप्यूटर भी बेसिक लेवल का आता है। और अगर आपका इंग्लिश डोमेन है तो इंग्लिश के क्वेश्चन को टच करिए, नहीं है तो लीव कर दीजिए। लीव मतलब गैसिंग तो करनी है पर बाद में। 20 क्वेश्चन में आपने कोई भी एक ऑप्शन पकड़ लिया, मान लो बी पकड़ लिया, दो चार भी सही हो गए तो नंबर मिल जाएंगे। तो इन द एंड रिजल्ट कि 80 मिनट बाद मान लो आपके 50 क्वेश्चन हुए या 60 क्वेश्चन हुए, कोई बात नहीं, बचे हुए सारे क्वेश्चन में कोई भी ऑप्शन जो मर्जी करे। ये भी रूल नहीं है कि मैं ये कह रहा हूं कि बी बी लगा दो या सी लगा दो या ए लगा दो, आप ए बी सी डी लगाना, ए बी सी डी जो मन कर वो लगा दो। बिना क्वेश्चन रीड किए ही आप एंड रिजल्ट आपका पूरे 100 क्वेश्चन के साथ खत्म होना चाहिए। तो उसका फायदा ये होगा कि आपके मान लो 5-10 गैस भी सही होगा, 10 भी हो गए, तो सोचिए आपको लगभग 20 नंबर मिल जाएंगे, 5 भी होगा, जितने भी है ना, उस पर भी कोई ज्यादा हमें थॉट प्रोसेस डेवलप नहीं करना है। और ये पेपर देते ही आके आपको इमीडिएटली अगली बार अगर आप सीयूटी दे रहे हो तो उसमें जुट जाना है, निमसेट दे रहे हो तो उसमें जुट जाना है, एक भी दिन वेस्ट नहीं करना। उसमें भी आपको ध्यान रखना है कि उसमें भी बिल्कुल, अभी जैसे मैजिकल की क्लास एक दो दिन इसलिए नहीं रख रहा हूं क्योंकि ये पेपर होने की वजह से कि आप अब पेपर दे रहे हो तो दे ही दो शांति से। तो और कल के दिन सुबह उठ के, मतलब जिस दिन पेपर है उस दिन सुबह उठ के किसी भी तरह की कोई बुक ओपन ना करें। आज रात तक जो भी पढ़ना पढ़ने चलेगा, पर सुबह उठ के कुछ भी नहीं पढ़ना। इनफैक्ट ये सेशन भी अभी इसलिए ले रहा हूं लेट कि आप जितना पढ़ना था पढ़ लिया, अब जो मैं कह रहा हूं उस बात को आप लोग फॉलो करो। तो ध्यान रखिए कि आप ये छोटी छोटी बातों को ध्यान रख के जाइए, सब कुछ आता है, पैनिकनेस नहीं करनी, कोई क्वेश्चन नहीं बनता लीव, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं बनता लीव। सौ क्वेश्चन है हमारे पास, दस बीस नहीं भी बनेंगे, पच्चीस नहीं बनेंगे, कोई बात नहीं, जो बनेंगे वो करेंगे और जो नहीं बनते बाद में उसके आंसर मार्क करेंगे। ये इस पेपर की टिप है। सीयूटी की बात सीयूटी के समय करूंगा, निमसेट की बात निमसेट के समय। इसका पैटर्न बिल्कुल डिफरेंट है, तो इस डिफरेंट पैटर्न को डिफरेंट तरीके से ही सोचिए। बस जो आता है वो करना है और जो नहीं आता उसको बाद में गैस करना। अस्सी मिनट में कहीं ना कहीं आप याद रखना, स्टॉपर लगा रहा है आपका, अस्सी मिनट बाद आपको बचे हुए क्वेश्चन को मार्क करना है। कई बार मैंने देखा कई बच्चे बताते हैं सर पता ही नहीं चला नब्बे मिनट हो गया और वो बाद में हम बीस पच्चीस क्वेश्चन को मार्क करना था, आपने बोला था नहीं कर पाए। ऐसा ना हो, अस्सी मिनट बाद जितने बच्चे उनको मार्क कर दीजिए और फिर उसके बाद अगर दो चार मिनट बच जाए तो आप देख लीजिए कोई क्वेश्चन, वो तो आपके पास कंप्यूटर ऑन स्क्रीन पेपर है, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये ध्यान रखिए, यही फाइनल टिप्स है। पॉजिटिव माइंड से पेपर दीजिए, बेस्ट करने जाओगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। स्ट्रेस लेके ओवर थिंक करके जाओगे रिजल्ट आपका कोई अच्छा नहीं होने वाला। इसलिए stop thinking, stop over thinking, just go and peaceful mind से पेपर दीजिए। पॉजिटिवली आप अपने पेपर को देने की कोशिश करिए और पेपर के बाद फिर बात करते हैं। जो हमारी रेगुलर क्लासेस चल रही है वो तो चल ही रही है, पर वो धीरे धीरे क्लास की फ्रीक्वेंसी मैंने बोला था सीयूटी के पेपर के बाद तो काफी बढ़ने वाली है। तैयार रहिए, घबराइए मत। All the best and best of luck.